Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे कि भाई कोक्लियर इम्प्लांट क्या होता है। बहुत ही आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे, एक आम आदमी भी समझ जाएगा। कई लोगों के मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं क्या होता है ये, तो आप वीडियो को पूरा देखें, मुझे पूरा यकीन दोस्तों आप समझ जाएंगे। तो यहाँ पे बात कर रहे हैं कोक्लियर इम्प्लांट की। तो इम्प्लांट मतलब क्या होता है भाई, किसी भी चीज़ को कहीं पे भी इम्प्लांट कर देना, मतलब कहीं पे भी प्लेस कर देना। हमारी बॉडी में भी कई इम्प्लांट्स होते हैं भाई, आपने सुना होगा अक्सर। तो कोक्लियर समझना जरूरी है। कोक्लियर क्या होता है कि हमारा कान है, उसके तीन पार्ट होते हैं, एक्सटर्नल, मिडिल और इनर। बाहरी कान, मध्य कान और अंतः कान। तो ये कानों में अलग अलग चीज़ें पाई जाती हैं, इन तीनों में अलग अलग दर्द होता है, इन तीनों में अलग अलग इन्फेक्शन होते हैं, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है। लेकिन बात करें कि इनमें होता क्या है, बाहरी कान में अपन बोल सकते हैं पर्दा है, बीच के कान में हड्डियाँ, कान की जो बारीक बारीक हड्डियाँ होती हैं वो होती हैं, और लास्ट में होता है क्या, इनर ईयर। इनर ईयर में कोक्लिया पाई जाती है और वेस्टिबुलर सिस्टम। अब ये वेस्टिबुलर सिस्टम अलग चीज़ होती है, वो बैलेंस बनाने का काम करता है। कान हमारा बैलेंस बनाने का काम भी करता है, तो इसके अंदर वेस्टिबुलर सिस्टम होता है, वो बैलेंस बनाएगा। लेकिन कोक्लिया क्या करता है, सुनने का काम करता है। जब भी कोई व्यक्ति की आवाज़ अपन सुनते हैं, मतलब कि सपोज आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो, तो ये माइक के थ्रू, स्पीकर के थ्रू आपके पास पहुंच रही है, तो वो आवाज़ नहीं जा रही है, वो वाइब्रेशंस जा रही हैं, साउंड वेव्स जा रही हैं, ठीक है। साउंड की बोला जी, आवाज़ की ध्वनि तरंगें, ध्वनि तरंगें जा रही हैं। तो ये क्या होता है, जैसे ही कान में पहुंची तो जो हड्डियां होती हैं वो आपस में हिलती हैं, तो एक वाइब्रेशन बनता है। ये वाइब्रेशन को कौन कैच करता है, ये कोक्लिया। अब कोक्लिया क्या काम करता है, इन वाइब्रेशंस को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है तो क्या होता है, वहां पे होती है नर्व्स, तो वो नर्व्स उन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को कैच करके हमारे ब्रेन को पहुंचाती हैं और आपको समझ में आता है सामने वाला व्यक्ति क्या बोल रहा है। ये मतलब कि कोक्लिया हमारे कान का सबसे इम्पोर्टेंट हिस्सा होता है। तो कई बार हमें कोक्लियर इम्प्लांट करना पड़ता है। कई बार ऐसा होता है कि भाई ठीक है, किसी किसी लोगों का आ, आ, कान में दूसरी समस्याएं होती हैं, उस वजह से उनको क्या हियरिंग एड्स लग जाते हैं। हियरिंग एड क्या होता है, जो कान की मशीन होती है वो लगा घूमते हैं लोग, तो वो हियरिंग एड्स लगता है। अगर वो हियरिंग एड काम नहीं कर रहा है तब कोक्लियर इम्प्लांट किया जाएगा। भाई मशीन लगा ली है फिर भी आवाज़ नहीं जा रही है, तब मशीन लगेगी। उसके अलावा इनर इनर ईयर में कोई भी इंजरी हो गई है या कोई भी दिक्कत हो गई है, इनर ईयर से मतलब कि सही नहीं है, चेक करा लिया, कोक्लिया में समस्या है तो वो चेंज होगा, मतलब कि कोक्लियर इम्प्लांट होगा। उसके अलावा कई लोगों की एज बढ़ जाती है, उस कारण भी ऐसा होता है। या आ, बोलना चाहिए जन्म से बच्चे पैदा होते हैं वो मतलब कह सकते हैं कि भाई बहरे पैदा होते हैं, उनको sunai nhi deta, तो उनमें भी ये किया जाता है, ठीक है।
तो जन्मजात समस्या है कोई, उसमें भी इसको इम्प्लांट किया जाता है। अभी इसको समझो होता क्या है दोस्तों, एक डिवाइस होता है, इसके दो पार्ट होते हैं। जो कोक्लियर होता है, कोक्लियर इम्प्लांट, ये दो आ, दो पार्ट में डिवाइस होता है, जिसकी क्या होता है, एक बाहरी तौर पे लगाया जाता है और एक अंदर अंदर लगाया जाता है। तो इसका जो डिवाइस होता है उसके इलेक्ट्रोड्स को हमारे कान के अंदर सर्जरी के द्वारा डाल दिया जाता है। जो कोक्लिया वाला हिस्सा है वहाँ पे सर्जन उसको वहाँ कोक्लिया के पास लगा दिया जाता है एक हिस्से को, और उसके इलेक्ट्रोड्स कान के बाहर निकले रहते हैं। अब ये इलेक्ट्रोड से बाहरी जो डिवाइस होता है वो लगा दिया जाता है। ये जो बाहरी डिवाइस होता है इसे क्या बोलते हैं, साउंड प्रोसेसर। ये साउंड प्रोसेसर का काम क्या है, जितनी भी आवाज़ उनको कैच करके प्रोसेस करके और कोक्लिया के अंदर जो हमने इम्प्लांट डाला है, इलेक्ट्रोड्स को डाला है, उन तक पहुंचा देना, ताकि आपको आवाज़ समझ में आ जाए। बहुत ही सिंपल है। जो काम नेचुरल कोक्लिया कर रहा था अब वो नहीं कर पा रहा, डैमेज हो गया, ख़राब हो गया, तो अब अपन ने क्या अलग से एक कोक्लिया बना के लगा दिया है मशीन का, जिसके दो पार्ट हैं, क्या एक बाहरी और इनर, दोनों के दोनों में एक बैटरी होती छोटी सी, वो काम करती है, बहुत बढ़िया काम करती है। तो इस तरह से ये काम हो जाता है। कीमत की बात की जाए तो 10 से 12 लाख रुपए तक का खर्चा आ जाता है। कई लोग सोच के डर जाएंगे, तो डरो मत, गवर्नमेंट इसमें पूरी पूरी हेल्प करती है, ठीक है। गवर्नमेंट से फंड मिल जाते हैं, कुछ संस्थाएं होती हैं वो भी इसमें बहुत मदद करती हैं आजकल। और बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल सर्जरीज होती हैं। बहुत कम चांस होते हैं कि भाई सक्सेस ना हो पाए, बट सक्सेसफुल हो ही जाता है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से डॉक्टर्स कर रहे हैं इसको, तो काफ़ी प्रैक्टिस भी बढ़ गई है। तो इम्प्लांट आराम से हो जाता है, कोई तकलीफ नहीं आती है। अभी यहाँ पे बात आती है कि आ, क्या तुरंत सुनना आ, सुनाई देने लगता है क्या? अगर किसी व्यक्ति को बचपन से समस्या है, कोई बच्चा है, उसको समस्या वो उसने कभी सुना ही नहीं जीवन में, तो उसको आप इम्प्लांट लगा दोगे तो क्या सुनने लगेगा? नहीं सुन पाएगा। उसको सिखाना पड़ेगा, जैसे आप छोटे बच्चे को सिखाते हैं वैसे ही उसको भी सिखाना पड़ेगा। वर्बल क्लासेस, वर्बल थेरेपीज देना पड़ेंगी। तो ये होता है क्या, कॉकलियर इम्प्लांट। आपके शरीर में नेचुरल कोक्लिया है, लेकिन अब वो काम नहीं कर रहा, तो आपने अलग से इम्प्लांट डाल दिया, ठीक है। ये कई तरह का होता है इम्प्लांट, अलग अलग टाइप का आने लगा आजकल, तो टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा एडवांस होती जा रही है वो उतने ज़्यादा एडवांस आने लगे, ठीक है ना। कई कई में तो तार दिखता भी नहीं, ऐसे चिपका देती हैं। तो बहुत ही ज़्यादा एडवांस हो चुकी है टेक्नोलॉजी, तो इसमें कोई ज़्यादा खास है नहीं, ठीक है ना। कोक्लिया को अंदर फिट कर देते हैं, साउंड प्रोसेसर को बाहर लगा देते हैं, तो बस ये उसके अंदर ट्रांसड्यूसर जो होता है वो साउंड को कैच करके ट्रांसड्यूसर की मदद से कोक्लिया तक पहुंचा देता है। बस ये होता है दोस्तों कोक्लियर इम्प्लांट। एक बार और मैं बहुत ही आसान भाषा में बता देता हूँ कि आपके शरीर में एक डिवाइस है जो नेचुरली है, जिसका काम है भाई कि हमारे साउंड को, आवाज़ों को कैच करना, वो काम नहीं कर रहा है। तो आपने क्या किया, सर्जरी के द्वारा एक सिस्टम लगा दिया है, वो कैच करेगा, और किससे कैच करेगा, जो हमारा साउंड प्रोसेसर यूनिट बाहर लगता है उससे कैच करेगा, ठीक है। तो वो डायरेक्ट वेव्स को नहीं ले सकता, वाइब्रेशंस को नहीं ले सकता ना।
तो एक प्रकार से बोला जाए तो एक नकली कान लगा दिया था पूरा, ठीक है। तो यही होता है कॉकलियर इम्प्लांट। आई होप आप समझ गए होंगे। आप देख रहे थे Gyanear, मैं हूं शिवम। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए, क्योंकि हम यहाँ पे मेडिकल साइंस की हर एक वीडियो को लाते हैं आसान भाषा में। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।